हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैंने बनाया है मूली गाजर का अचार। यह अचार बहुत ही tasty बना हुआ है और बहुत ही झटपट बन जाता है। मेरे घर में आज बहुत सारी मूली और गाजर आ गई थी तो मैंने सोचा क्यों ना इसका अचार रख लिया जाए। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का अचार बनाना। अचार बनाने के लिए मैंने लगभग ली है आधा किलो मूली और आधा किलो ही गाजर मैंने ली है। गाजर को अच्छे से वॉश करके दो तीन पानी से और मैंने उसको छिलका ऊपर का निकाल करके और उसको मैंने टुकड़ों में लंबे आकार में काट लिया है। जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, जो थोड़े से मोटे टुकड़े हैं उनको मैं और बारीक पतला कर लूँगी। ये देखिए, जो मोटे टुकड़े हैं उनको मैं पतला कर लेती हूँ। आप किसी भी साइज़ में काट सकते हैं, अगर आप चाहें तो गोल आकार में भी काट करके आप अचार को रख सकते हैं। मैंने अच्छे से कट कर लिया है और जो छोटे बड़े टुकड़े हैं उनको मैंने बराबर आकार में कर लिए हैं। तो चलिए आगे का प्रोसीजर शुरू करते हैं। मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई थोड़ी गीली है, इसलिए मैंने गैस को जला दिया है जिससे इसका पानी सूख जाए। और ये अचार का मसाला है जो मेरी दीदी मुझे बना करके भेजती हैं। लेकिन आप परेशान मत होइएगा, मैं अचार का मसाला भी बताती जाऊंगी कि क्या-क्या इस मसाले में लगेगा। मैंने आधा कटोरी तेल कढ़ाई में डाला है। जैसे ही कढ़ाई थोड़ी सी गर्म हो जाएगी, तेल गर्म हो जाएगा, आंच को मैं बंद कर दूंगी, गैस के फ्लेम को बंद कर दूंगी। उसके बाद मैं मसाला डाल दूंगी। मसाला डालने के साथ ही मैं इसमें एक चम्मच हींग डाल रही हूँ। हींग से फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और ये पाचन में भी सहायक होता है। जैसे ही हल्का सा मसाला भुन जाएगा, इसमें मैंने जो मूली और गाजर को कट करके रखा था इसी में ऐड कर देंगे और जल्दी से इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आ रहा है। मसाला बहुत ही अच्छा है। ये मसाला मेरी दीदी बना करके साल भर के लिए मुझे भेजती हैं। लेकिन आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा, मैं बीच में अभी ये भी बताऊंगी कि इसमें मैंने कौन-कौन से मसाले को इस्तेमाल किया है। अब मैं गैस को ऑन कर दूंगी और लगातार इसको चलाती रहूंगी। गैस के फ्लेम को मैं मीडियम टू हाई ही रखूंगी। धीमी अगर आंच कर देंगे तो जो मूली और गाजर है वो पानी छोड़ना चालू कर देगा। मैंने इसमें मसाले में नमक अभी नहीं डाला है, क्योंकि ये मसाला जो मेरी दीदी बना करके भेजती हैं उसमें वो मसाला के साथ-साथ वो नमक को भी ऐड कर देती है, जिससे मुझे बनाने में कोई दिक्कत ना आए। मैंने इसमें आठ से दस कली लहसुन की भी डाल दी है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं।
कभी-कभी मैं इसमें हरी मिर्च को भी कट करके डाल देती हूँ, लहसुन की मात्रा बढ़ा देती हूँ, लेकिन इधर इस अचार में मैंने अभी हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं, उससे भी इसका बहुत अच्छा taste आएगा और खाने में भी उसका मज़ा आ जाएगा। और ये अचार ऐसा बनता है कि आप इसको एक सप्ताह पंद्रह दिन के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। मैं कढ़ाई में कलछी से लगातार इसको चलाती रहूँगी, जिससे कि ये तली में ना लगने पाए और इसका जो पानी छोड़ेगा मूली और गाजर वो भी अच्छे से ऑब्जर्व होता रहे। इसीलिए गैस को तेज़ रखेंगे और ये बहुत झटपट बन करके रेडी हो जाता है। मेरे बच्चे तो इसको बस दो दिन में ही फिनिश कर देंगे। और ये ऐसा है कि अगर आप सब्जी ना भी बनाएं तो आप बढ़िया सुबह नाश्ते में पराठे के साथ, मूली के पराठे, गोभी के पराठे या आलू के पराठों के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। मेरे बच्चे तो दो से तीन दिन भी नहीं इसको चलने देते हैं। मूली और गाजर सॉफ्ट हो चुकी है। इसको मैं दबा करके देखती हूँ। मैंने इसको थोड़ा सा कट करके देखा है। देखिए मूली और गाजर बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं और जो इसका पानी थोड़ा सा निकला भी था, मैं उसको पूरा पानी को हटा दूंगी। गैस में ही लगातार चलाते रहेंगे और पानी उसका सूख जाएगा। अचार बनाने में जो भी मसाले इस्तेमाल किए हैं उसका डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जिससे आप सभी लोग आसानी से झटपट मूली गाजर का अचार बना सके और अपने बच्चों को भी खिला सके। बच्चे वाकई में इसको बहुत पसंद करेंगे और मुझे उम्मीद है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मूली गाजर का झटपट बनने वाला अचार कैसा लगा। अचार रेडी हो गया है। अब मैं इसको ठंडा होने के लिए रख दूंगी। जब पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब मैं इसको जार के अंदर भर करके रख दूंगी। और जब भी आप अचार का इस्तेमाल करिएगा तो हमेशा सूखा चम्मच ही इस्तेमाल करिएगा। गीले चम्मच से अचार निकालने से अचार जल्दी ख़राब हो जाता है, तो सावधानी बरतिएगा। और ये लीजिए, बिल्कुल अचार रेडी हो चुका है। थोड़ा सा इसको अलट पलट करके ठंडा होने के लिए हिलाते रहेंगे, जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। वैसे सर्दियों का समय है, बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है। और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे आगे आने वाली नई रेसिपी का वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। अगली नई रेसिपी के साथ मैं आपसे फिर मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए okay, bye, see you, take care.